दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में तीन लाख नब्बे हज़ार पदों पर होगी बहाली, उन्नीस जिलों में मॉडल अस्पताल भी बनेंगे। जी हाँ देखिए, बिहार के वित्त मंत्री विजय चौधरी ने राज्य के वित्त वर्ष 2023-24 का बजट जारी कर दिया है। बजट में नीतीश सरकार ने इस साल तीन लाख नब्बे हज़ार पदों पर भर्ती की घोषणा की है। इसके साथ ही उन्नीस जिलों के सदर अस्पतालों को मॉडल हॉस्पिटल बनाया जाएगा। राज्य सरकार दस लाख लोगों को रोजगार से जोड़ेगी। वहीं बिहार में इस बार का बजट दो दशमलव इकसठ लाख करोड़ रुपए का है। वही देखिए, बिहार में जाति आधारित गणना का काम मई 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके आधार पर समाज के सभी वर्गों के लोगों के विकास की योजना बनेगी। साथ ही हर ज़िले में अल्पसंख्यक आवासीय विद्यालय खोले जाएँगे। वहीं अप्रैल 2023 से चौथा कृषि रोड मैप शुरू होगा। इसमें दलहन, तिलहन और पोषक अनाज पर विशेष फोकस रहेगा। बड़ी खबर में देखिए, नीतीश सरकार ने दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ का बजट पेश किया। कोई नया बड़ा ऐलान नहीं, पुरानी घोषणाओं को ही दोहराया। जी हाँ देखिए, नीतीश सरकार ने बिहार विधानसभा में वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस के लिए बजट पेश कर दिया है। वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कुल दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी करोड़ का बजट पेश किया है। ये पिछले साल की तुलना में चौबीस हजार एक सौ चौरानवे करोड़ रुपये ज्यादा का बजट है। वैसे विधानसभा में अपने भाषण में वित्त मंत्री ने कोई बड़ा नई घोषणा की है। वित्त मंत्री विजय चौधरी राज्य सरकार द्वारा पहले से ही की गई घोषणाओं को दोहराते दिखे। बजट की मुख्य बातें की गौर करें तो बिहार के आर्थिक विकास दर इस अंक में रहने का अनुमान है। वहीं बिहार में जाति आधारित गणना का काम मई 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके आधार पर समाज के सभी वर्गों के लोगों के विकास की योजना बनेगी। वहीं बत्तीस फ़ीसदी युवा आबादी के लिए दस लाख रोजगार देने की कार्रवाई की जा रही है। हर जिले में अल्पसंख्यक आवासीय विद्यालय खोले जाएँगे। वहीं बिहार के सारे इलाकों में छतों पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग की व्यवस्था करने पर होल्डिंग टैक्स में पाँच प्रतिशत की विशेष छूट दी जाएगी। वहीं इस साल विभिन्न सरकारी विभागों में तीन दशमलव नौ लाख नई नियुक्तियाँ करेगी बीपीएससी, उनचास हजार, एसएससी को उनतीस सौ और तकनीकी सेवा आयोग को बारह हजार नियुक्ति की अधिसूचना भेजी गई है। वहीं बिहार पुलिस में पचहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस पदों पर नियुक्ति की मंजूरी दी गई है। संस्कृत शिक्षकों को सातवें वेतनमान का लाभ मिलेगा। मुजफ्फरपुर और पूर्णिया में खादी मॉल बनेगा। वहीं मवेशियों का टीकाकरण भी होगा। मगही पान और मखानों को जीआई टैग दिया जाएगा। सीएम ग्रामीण आवास योजना के लाभार्थियों को पचास हजार रुपये मिलेंगे। पशुपालक के लिए पाँच सौ पच्चीस दशमलव अड़तीस करोड़ रुपए का बजट, जैविक कृषि को बढ़ावा दिया जाएगा। वहीं सोलर लाइट के लिए तीन सौ बिरानवे करोड़ रुपए का प्रावधान दिया गया है। वहीं इक्कीस सदर अस्पताल मॉडल अस्पताल बनेंगे। नौ जिलों में मेडिकल कॉलेज बनाए जाएँगे। वहीं गाँव में टेलीमेडिसिन की सुविधा शुरू होगी। पटना के पीएमसीएच का विस्तार होगा।
वह देखिए, बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री विजय चौधरी बोले, हमारी नकल करती है मोदी सरकार। जी हाँ देखिए, साल 2023-24 बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि बिहार का बजट आकार पिछले 10 वर्षों में तीन गुना बढ़ा है। उन्होंने कहा कि विकास दर में बिहार राज्य देश में लगातार प्रगति कर रहा है और आज बिहार तीसरे नंबर पर है। वित्त मंत्री ने कहा कि कोरोना काल के बाद आर्थिक मजबूत का सबूत है कि हमारी विकास दर देश में तीसरे नंबर पर है और सिर्फ दो राज्य बेहद कम फासले से हमसे आगे हैं। हमें केंद्र से विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि बिहार सरकार की बड़ी उपलब्धि में एक ही कि उसका राजकोषीय घाटा नियंत्रित हुआ है। इसके साथ ही राजस्व में भी बढ़ोतरी हुई है। उन्होंने कहा कि केंद्र द्वारा लाए गए जीएसटी के बाद कई जगहों पर टैक्स लगाना अब संभव नहीं है। ऐसे में उस घाटे को कम करने की कोशिश की जा रही है। साथ ही बजट भाषण के दौरान वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार बिहार सरकार की कई योजनाओं को कॉपी करने का नकल करती है। उन्होंने इस बारे में उदाहरण देते हुए कहा कि हर घर बिजली योजना हमने 2016 में ही शुरू की, इसके बाद 2017 में मोदी सरकार ने इसको शुरू किया। हमने जल जीवन हरियाली योजना 2019 में शुरू की, वहीं केंद्र सरकार ने यह भी नकल की और योजना देश भर में लागू कर दी। बड़ी खबर में देखिए, तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए तोहफे, गुजारे के लिए 10 की बजाय अब पच्चीस हजार रुपये देगी सरकार। जी देखिए, बिहार में तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं को पच्चीस हजार रुपये गुजारा भत्ता दिया जाएगा। अपने बजट भाषण के दौरान वित्त मंत्री विजय चौधरी ने मंगलवार को कहा कि अल्पसंख्यक कल्याण योजना के तहत बिहार सरकार तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं को सहायता राशि के तौर पर पहले दस हजार रुपये देती थी, जिसे बढ़ाकर अब पच्चीस हजार रुपये कर दिया गया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार विधानसभा में जबरदस्त हंगामा, सेना पर विवादित बयान देने वाले मंत्री के इस्तीफे की मांग पर अड़ा विपक्ष। जी देखिए, बिहार सरकार के मंत्री सुरेंद्र यादव द्वारा सेना पर की गई विवादित टिप्पणी को लेकर सदन में जोरदार हंगामा हुआ। मंत्री सुरेंद्र यादव को कैबिनेट से बर्खास्त करने और उनके इस्तीफे की मांग को लेकर विपक्षी दल बीजेपी के विधायक वेल में पहुंच गए और जमकर हंगामा किया। दरअसल सदन में कल राज्य सरकार की तरफ से बजट पेश किया जाना था। सदन की कार्रवाई शुरू होने के साथ ही नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार से मंत्री इसराइल मंसूर के ऊपर एफआईआर दर्ज करने और सेना को लेकर विवादित बयान देने वाले मंत्री सुरेंद्र राम को लेकर सदन में सवाल उठाया गया। इसको लेकर सदन में जोरदार हंगामा शुरू हो गया। मंत्री के इस्तीफे की मांग को लेकर विपक्ष दल बीजेपी के सदस्य बेल में पहुंच गए और मामले पर बहस की मांग करने लगे। सरकार की तरफ से वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा कि मंत्री का सेना को अपमानित करने का कोई मंशा नहीं था, जबकि किसी सदस्य का एफआईआर में नाम डालने का विषय विधानसभा का नहीं है।
बड़ी खबर में देखिए, मैट्रिक परीक्षा का मूल्यांकन बुधवार से राज्य भर में बने एक सौ बहत्तर केंद्र। जी देखिए, बिहार बोर्ड द्वारा मैट्रिक परीक्षा का मूल्यांकन बुधवार से शुरू किया जाएगा। मूल्यांकन की सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। राज्य भर में एक सौ बहत्तर मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। मूल्यांकन केंद्रों पर परीक्षकों का योगदान मंगलवार को किया गया। समय पर मूल्यांकन समाप्त हो सके, इसके लिए दो शिफ्ट में मूल्यांकन किया जाएगा। इसके लिए कुल सत्ताईस हजार छह परीक्षक लगाए गए हैं। इसके अलावा ग्यारह हजार सात सौ पचासी एम पी पी और बाईस सौ छत्तीस कंप्यूटर जानकार को मूल्यांकन में लगाया गया है। मूल्यांकन कार्य 12 मार्च तक चलेगा। इसी बीच होली के अवकाश में से 7 से 9 मार्च तक मूल्यांकन कार्य स्थगित रहेगी। बड़ी खबर में देखिए, लैंड फॉर जॉब मामले में समन पर बोली राबड़ी देवी, लालू यादव से डर गई है मोदी सरकार, हम 30 सालों से झेल रहे हैं। जी हाँ देखिए, रेलवे में जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में दिल्ली की एक अदालत ने आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबड़ी देवी समेत 14 लोगों को समन भेजा है। इस पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला है। मंगलवार को बिहार विधानसभा परिषद परिसर में उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के इशारों पर केंद्रीय एजेंसियों उनके परिवार को परेशान कर रही है। उनका परिवार 30 सालों से यह सब झेल रहा है और आगे भी झेलता रहेगा, वे डरने वाले नहीं हैं। राबड़ी देवी ने मंगलवार को कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार के इशारे पर केंद्रीय एजेंसियों द्वारा उनके परिवार के लोगों को इसीलिए समन जारी किया गया क्योंकि वे लोग बिहार में लालू से डर रहे हैं, इसीलिए उन्हें परेशान किया जा रहा है। तीस साल से वे परेशान हैं, वे झेल रहे हैं और आगे भी झेलेंगे। केंद्र सरकार उन्हें बांधना चाहती है, लेकिन वे डरने वाले नहीं है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के बच्चे विज्ञान की पढ़ाई में देश भर में अव्वल, सड़सठ प्रतिशत बाल वैज्ञानिक सरकारी स्कूलों से। जी देखिए, बिहार के बच्चों में प्रतिभा की कमी नहीं है, चाहे विज्ञान से जुड़े नए प्रोजेक्ट तैयार करना हो या नवाचार। बिहार के बच्चों में विज्ञान के प्रति लगाव पर देश के प्रतिष्ठित संस्थानों ने भी मुहर लगाई है। विज्ञान नवाचार में बिहार के बच्चे देश भर में अव्वल है। पिछले एक साल में सूबे से नौ हजार सात सौ पैंसठ बाल वैज्ञानिक बने हैं। इन बच्चों के नवाचार को राष्ट्रीय स्तर पर जगह मिली। इनमें ज्यादातर बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनसीईआरटी की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में विज्ञान में नवाचार करने में बिहार के बच्चे सबसे आगे हैं। वहीं दूसरे नंबर पर कर्नाटक और तीसरे में महाराष्ट्र का है। बड़ी खबर में देखिए, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन ने मंत्री पद से दिया इस्तीफा, मुख्यमंत्री ने किया मंजूर। जी देखिए, दिल्ली से बड़ी खबर है, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दोनों का इस्तीफा भी मंजूर कर लिया है। दिल्ली के नई आबकारी नीति घोटाला मामले में उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार भी किया गया था। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के अलग अलग जिलों में आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका ने किया प्रदर्शन, कहा मानदेय में बढ़ोतरी करे सरकार। जी देखिए, बिहार के अलग अलग जिलों के साथ मोतिहारी में भी एक बार फिर जिले भर की हजारों आंगनबाड़ी सेविका और सेविकाओं ने हल्ला बोला है। इस दौरान हजारों की संख्या में महिलाओं ने शहर में आक्रोश मार्च निकाला और सड़क जाम कर जमकर हंगामा किया है। साथ ही सैकड़ों की संख्या में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं ने जेल भरो अभियान के तहत अपनी अपनी गिरफ्तारियां भी दी है। महिलाओं का आरोप है कि नीतीश व तेजस्वी की सरकार ने उनके साथ धोखा किया है। अपने द्वारा किए गए वेतन बढ़ोतरी के आश्वासन को पूरा नहीं किया है, जिसके कारण उन्हें आंदोलन करना पड़ा है। आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका की मांग है कि उन्हें दिन रात काम करने के एवज में मात्र पाँच हजार नौ सौ पचास रुपये मिलता है। ऐसे में वे कैसे अपना और अपने परिवार का भरण पोषण करेगी। उन्होंने आगे कहा कि आज के जमाने में इतने पैसे में क्या हो सकता है। उनकी मांग है कि सेविकाओं को कम से कम चौबीस हजार रुपये मानदेय और सेविकाओं को अठारह हजार रुपये मानदेय दिया जाए, साथ ही उन्हें सरकारी कर्मी का दर्जा भी दिया जाए। बत्तीसवीं न्यायिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू, जल्द करें आवेदन। जी हाँ देखिए, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने जज के 155 पदों के लिए बहाली निकाली है, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। यदि आप भी जज बनना चाहते हैं तो सबसे पहले बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर नोटिफिकेशन चेक कर लें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग ने बत्तीसवीं न्यायिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 27 मार्च 2023 रखी गई है। वहीं रिक्त पदों में जनरल कैटेगरी के कुल इकसठ पद है। वहीं ईडब्ल्यूएस के लिए 15, एससी के लिए 29 और एसटी के लिए 2 तथा ओबीसी 30 और बीसी के लिए 18 पद आरक्षित रखा गया है। वहीं प्रारंभिक लिखित परीक्षा, मुख्य लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। में देखिए, बिहार के मरीन ड्राइव पर अब चलेंगे पब्लिक ऑटो। अप्रैल से गांधी मैदान से हाजीपुर तक मिलेगी सुविधा, रेट भी हुआ तय। जी देखिए, पटना की खूबसूरती में शामिल मरीन ड्राइव अब लोगों को जल्दी बड़ी सुविधा देने वाली है। अब को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है। दरअसल गांधी मैदान से गंगा पाथवे होते हुए दीघा, सोनपुर और हाजीपुर स्टेशन तक अप्रैल माह से ऑटो का परिचालन किया जाएगा। इसका लाभ पटना और गंगा नदी पर रहने वाले लोगों को मिलेगा। इसके साथ ही दीघा, गांधी मैदान, राजपुरल, बोरिंग रोड, पाटलिपुत्र कॉलोनी सहित अशोक राजपथ से सटे बसे कॉलोनी में रहने वाले लोगों को सोनपुर और हाजीपुर आने जाने के लिए स्टेशन गोलंबर जाकर ऑटो पकड़ने की जरूरत नहीं होगी। इन्हें गांधी मैदान या दीघा से ऑटो मिल जाएगा। इसके साथ ही अब लोगों को मरीन ड्राइव पर भी जाने के लिए प्राइवेट गाड़ियों का उपयोग नहीं करना पड़ेगा, बल्कि अब उन्हें यहाँ जाने के लिए पब्लिक गाड़ियाँ भी मिल जाएंगी। प्रीपेड और शेयरिंग भाड़ा दोनों चलेगा। इसके लिए विभागीय स्तर पर ऑटो चालक से बातचीत हो रही है। प्रशासनिक अनुमति मिलते ही एक अप्रैल से लोगों को सुविधा मिलने लगेगी। देखिए, बिहार के सभी 534 प्रखंडों में होगी कनीय अन्वेषकों की भर्ती। जी देखिए, राज्य सरकार ने हर प्रखंड में कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति की योजना तैयार कर ली है। इस संबंध में नियुक्ति का प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग को भेजा गया है। वहां से सहमति मिलने के बाद नियुक्ति की अधियाचना कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। योजना एवं विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुणेश चावला ने बताया कि हम अपने स्तर से तैयारी कर रहे हैं। पिछले दिनों विभाग ने सभी प्रखंडों में एक एक कनीय क्षेत्रीय अन्वेषकों की नियुक्ति का निर्णय लिया था।
विभाग के निर्णय के आधार पर ही अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय के तहत कन्या क्षेत्र अन्वेषकों के सूबे के प्रत्येक प्रखंड में एक एक पद का सृजन किया जाना है। साथ ही आपको बता दें कि मंजूरी के बाद भर्ती परीक्षा बीएसएससी लेगा। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।